नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Layer3 Education में। मैं विनोद आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने लाइव क्लास में बताया था कि आप लोगों का मॉक टेस्ट होगा, तो चलिए शुरू करते हैं मॉक टेस्ट। उससे पहले आप लोग क्या करिए कि एक कॉपी और एक पेन ले लीजिए। आज आपको टेस्ट करना है कि आपके कितने नंबर आते हैं, उस हिसाब से इसमें आपको चेक करना है। जैसे कि पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने ला रहा हूँ। चलिए सबसे पहले इस क्वेश्चन को देख लीजिए। इसको थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करना है। देखिए लिखा है कि एक त्रिभुज के दो कोण बराबर, यानी कि एक त्रिभुज है जिसके तीन कोण हैं, उसमें से दो कोण बराबर हैं और तीसरा कोण जो है इन दोनों में से प्रत्येक से 18 डिग्री अधिक है, तो तीसरे कोण का नाप कितना है। चलिए इस क्वेश्चन को करिए, पहले आपने कर लिया होगा। चलिए मैं अब बता देता हूँ, उससे पहले आप करने की कोशिश ज़रूर करिएगा। चलिए देखते हैं कैसे करना है इसको। देखिए क्या बोल रहा है कि दो एक त्रिभुज है, मान लीजिए इस प्रकार का एक त्रिभुज है जिसमें दो कोण आपके बराबर है। मान लो ये कोण x डिग्री का और ये कोण भी x डिग्री का, और तीसरा जो कोण है वो इन दोनों से 18 डिग्री अधिक है, यानी कि मैं इस कोण को क्या लिख सकता हूँ, x डिग्री प्लस 18। अब तीनों को मैं लिखूँ जरा तो देखना तीनों कोण का योग कितना होता है। तो आप बोलोगे एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, आपको पता है, मैंने बता भी रखा है। तो आप बोलोगे कि sir x degree plus x degree और तीसरा कोण क्या बोला था कि इन दोनों से यानी x से 18 डिग्री अधिक है और सब मिला के आपका हो रहा है 180। कैसे हो रहा है, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, तो एक कोण x डिग्री का, दूसरा भी x डिग्री का, लेकिन तीसरा उससे 18 डिग्री अधिक है, तो ये हो गया 180 डिग्री। तो बोल रहा है तीसरे कोण का नाप कितना है, तो अभी निकाल लेंगे। x, x और x मिला के कितना हुआ, तो आप बोलोगे कि 3x हो जाएगा, है ना। और ये जो प्लस का 18 है उधर जाकर माइनस का हो जाएगा, है ना। तो माइनस करोगे तो 10 में से 8 गया 2, फिर इधर बचा 7, 7 में से 1 गया 6, फिर इधर बचा 1, तो एक सौ बासठ आ रहा है। एक सौ बासठ आ रहा है किसके बराबर, थ्री एक्स के बराबर। तो 3 से काटा आपने, तीनों पाँचों पंद्रह और एक बचा तीन चौक बारह, तो चौपन डिग्री। लेकिन चौपन डिग्री तो एक्स की वैल्यू आई, आपको क्या पूछा उसने, चौपन डिग्री पहला ऑप्शन भी है, जल्दबाजी मत कीजिएगा। चौपन डिग्री तो एक्स की वैल्यू आई, उसने तीसरा कोण पूछा था, तो तीसरा कोण तो 18 और जोड़ना पड़ेगा, यानी कि तीसरा कोण जो है चौपन से 18 अधिक होगा, तो चौपन में 18 जोड़ दोगे तो आपका आ जाएगा बहत्तर। कितना आ जाएगा, बहत्तर, यानी कि 72 इसका आंसर हो जाएगा। बोलो आ गई क्या बात समझ में? हाँ सर आ गई। चलिए बढ़ते हैं अगले अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या है जरा देखना। तो बोला है पांच क्रमागत विषम संख्याओं का योग 235 है, इनमें से बीच वाली विषम संख्या कौन सी है, यानी कि पांच संख्याएं हैं कोई सी, उनमें से बीच वाली विषम संख्या कौन सी, उसका योग 235 दे रखा है। देखिए डायरेक्ट करने की ट्रिक ये है, पहले तो आप खुद कर लीजिए, इसको कर लेना है, आंसर भी आ गया होगा। देखिए मैं हर बार नहीं बोलूँगा, आपको क्या करना है, पहले इस क्वेश्चन को कर लेना है। चलिए अब 235 है और 5 क्रमागत है, क्रमागत है इसलिए मैं भाग लगा रहा हूँ 5 का, तो 5 से भाग लगाया तो 5 चौक 20, कितना बचा 3, 5 7 35, यानी कि बीच की संख्या क्या आ जाएगी, यानी कि औसत क्या आ जाएगा, सैंतालीस आ जाएगा, जो कि आपका करेक्ट आंसर 47 हो सकता है। तो अब इसको ऐसे भी करना है, और आप चाहो कि सर 5 क्रमागत बोला है तो मैं तो एक्स से करूँगा, देवता से करूँगा, तो बोलो आप एक्स लिखा, अगली संख्या क्या होगी, क्रमागत है मतलब अगली हो जाएगी एक्स प्लस वन, उससे अगली क्या होगी तो आप बोलोगे एक्स प्लस टू, उससे अगली क्या होगी आप बोलोगे एक्स प्लस थ्री, और उससे अगली क्या होगी तो एक्स प्लस फोर। ऐसे करके पांच संख्याएं हो गई, x, x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, सब मिला के दो सौ पैंतीस हो रही है, है ना। आप चाहे तो एक दो तीन चार पाँच, तो फाइव एक्स हो गया, फिर आपने जोड़ा एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, तो यहाँ दस हो गया, फाइव एक्स प्लस टेन बराबर दस हो गया, फाइव एक्स प्लस टेन बराबर दो सौ पैंतीस हो गया। तो आप क्या करो, इस दस को माइनस कर दो, तो दस माइनस करोगे तो दो सौ पैंतीस में से दस गया तो दो सौ पच्चीस, तो दो सौ पच्चीस के नीचे कितना आ जाएगा, फाइव एक्स है, तो फाइव से आप डिवाइड कर दो तो पाँच से करोगे तो पाँच चौक बीस, पाँच पाँच पच्चीस, है ना। पर पैंतालीस तो आपकी पहली संख्या आई, आपको बीच वाली चाहिए थी, तो पैंतालीस पे आप दो जोड़ दोगे तो सैंतालीस आ जाएगी, आपका करेक्ट आंसर सैंतालीस आ जाएगा। आप चाहे दोनों तरीके से कर सकते हैं, आप चाहें तो डायरेक्ट दो सौ पैंतीस को पाँच से भाग लगा सकते हैं, इस दो सौ पैंतीस को क्यों लगा सकते हैं, क्योंकि पांच संख्याएं हैं, तो डायरेक्ट से भी आ रहा है, डायरेक्ट से क्या होगा, बीच वाली संख्या आएगी, और अगर वो सबसे छोटी पूछे तो फिर दो माइनस करना पड़ेगी। इस प्रकार से आप इसको कर लेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या है देखिएगा। अगला क्वेश्चन जो है आपका विभाज्यता के नियम से संबंधित है। देखिए one y three y six संख्या, एक संख्या है, क्या है, one y three y six है, जो ग्यारह से डिवाइडेड। तो ग्यारह से डिवाइड का मैंने रूल बताया था कि आपके सम स्थान का योग बराबर आना चाहिए विषम स्थान के योग के बराबर। अब यहाँ से स्टार्ट करता हूँ मैं, देखा मैंने कि one y three y six, अब देखा विषम स्थान इधर से शुरू किए तो सिक्स आ रहा है, फिर अगला विषम स्थान थ्री, फिर अगला विषम स्थान वन, यानी कि सिक्स थ्री और वन का योग आना चाहिए वाई और वाई के बराबर। तो आपने देखा सिक्स थ्री कितना हो गया नाइन, नाइन और वन कितना हो गया टेन, तो ये टेन बराबर आना चाहिए आपके किसके बराबर, टू वाई के बराबर आना चाहिए। तो मैं इसको मिटा रहा हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ टू वाई, इसकी जगह क्या लिख रहा हूँ, टू वाई लिख रहा हूँ, है ना। देखना टेन की जगह क्या लिखूंगा मैं, सिक्स थ्री और वन टेन, तो टू वाई बराबर टेन है, तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, दो से करेंगे पाँच, यानी कि y की जगह क्या लिख सकते हो आप, y का मान क्या होगा, तो पाँच आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फाइव इसका आंसर आ जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा ही शानदार है। लिखा है कि एक विद्यालय में खेल दिवस पर प्रत्येक कतार में तीस छात्रों को खड़ा करने पर सोलह कतारें बनती हैं। यदि प्रत्येक कतार में चौबीस छात्र खड़े खड़े करें तो कतारें कितनी बनेगी। तो इसकी मतलब समझना कि मान लीजिए कि एक कतार है, एक लाइन है, है ना, वो बोल रहा है कि एक कतार में यहाँ पे मान लो पांच छात्र, एक दो तीन चार पाँच, ऐसी पांच कतारें हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो पांच छात्र एक कतार में हैं, ऐसी पांच कतारें हैं तो कितने टोटल स्टूडेंट हो जाएंगे। तो आप एक दो तीन चार पाँच का इंटू एक दो तीन चार में कर देंगे तो पाँच इंटू पाँच यानी पच्चीस छात्र हो जाएंगे। उसी प्रकार से उसी प्रकार से क्या करिएगा कि एक लाइन में तीस छात्र खड़े किए आपने, एक लाइन में तीस छात्र खड़े किए और उनका सोलह में इंटू कर दिया तो टोटल छात्र आ गए। बोलो समझ में आई क्या बात। तीस छात्र हैं एक लाइन में, मान लीजिए एक लाइन ऐसी है, एक दो तीन चार करके ऐसे पॉइंट करा के तीस छात्र हैं, ऐसी सोलह लाइनें बन रही हैं, तो इन तीस का इंटू इन सोलह में कर देंगे तो टोटल स्टूडेंट आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे? आ जाएंगे साहब। ठीक है साहब, आई बात समझ में। ये इस प्रकार से। अब वो बोल रहा है, अब वो बोल रहा है आगे देखना, अब वो बोल रहा है कि ऐसे ही मतलब इन टोटल स्टूडेंट को अगर चौबीस छात्रों की लाइन में खड़ा करें, इन सभी स्टूडेंट को तीस इंटू सोलह को चौबीस की लाइन में खड़ा करें तो कितनी कतारें बनेगी, तो इससे बन जाएगा, तीन से करेंगे तीन दाम तीस और तीनों आठों चौबीस और आठ दूनी सोलह और दस दूना बीस, यानी कि बीस कतारें बन जाएगी। अगर मैं चौबीस छात्र खड़ा करूंगा एक लाइन में तो ऐसी बीस कतारें उसमें बन जाएगी। बोलो आई बात समझ में? हाँ साहब आ गई। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बड़ा ही शानदार है, इसको करने की कोशिश करिएगा। देखिए लिखा है लोहे का एक बॉक्स, यानी कि एक बॉक्स है पूरा पैक है, लोहे का ही है पूरा, अंदर से भी पूरा भरा हुआ है। उसका जो है नौ मीटर लंबा है, चालीस सेंटीमीटर चौड़ा है और बीस सेंटीमीटर ऊंचा है। वो बोल रहा है कि यदि एक घन मीटर, एक मीटर क्यूब का भार पचास किलो है तो बॉक्स का भार कितना है। तो पहले तो आयतन निकालेंगे हम। आयतन क्या होता है? आयतन होता है लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई। अब लंबाई कितनी दी है? नौ मीटर, ठीक है साहब। चौड़ाई कितनी दी है? चालीस सेंटीमीटर। और आपकी ऊंचाई कितनी दी है? बीस सेंटीमीटर। लेकिन एक लफड़ा है यहाँ पर, क्या लफड़ा है साहब? अब यहाँ पे क्या बोला, नौ मीटर बोला और इधर चालीस सेंटीमीटर ने ये बीस सेंटीमीटर बोल रहा है, तो इस नौ मीटर को सेंटीमीटर में बदल दो या फिर इनको मीटर में बदलो। तो इनको मीटर में बदलना है तो आप क्या करो, बटे सौ कर दो इन दोनों के। बटे सौ करने पे क्या होगा, ये चालीस भी मीटर में हो गया, ये बीस भी मीटर में हो गया। उससे क्या हुआ, उससे दो जीरो से कट गई, दो जीरो और नीचे बचा सौ। अब इसको करेंगे तो यहाँ नीचे बचा सौ, तो इसको रहने दो, दो से काट लो, एक काम करो, दो से काटोगे तो पचास, है ना, फिर दो से करोगे दो दूनी चार और नीचे पच्चीस, तो नौ दूनी अट्ठारह बटे पच्चीस आ रहा है। कितने घन मीटर आ रहा है, अट्ठारह बटे पच्चीस। एक घन मीटर में वो बोल रहा है कि पचास किलो है, तो अठारह बटे पच्चीस घन मीटर में कितने किलो हो जाएगा, तो इंटू कर दो पचास का, क्योंकि एक घन मीटर में पचास किलोग्राम है, तो कितने घन मीटर आया अपना, अठारह बटे पच्चीस घन मीटर, तो इंटू पचास कर दिया तो पचास, पच्चीस दून पचास और अठारह दूना छत्तीस हो गया। कितना हो गया, छत्तीस, थर्टी सिक्स किलोग्राम का वो बॉक्स है। कैसे किया साहब, एक बार और समझ लीजिए। मैंने लिखा नौ centimetre, L into B into H होता है किसी भी बॉक्स का आयतन, घनाभ का आयतन, घनाभ जैसी आकृति बन रही है तो इसका आयतन कितना होगा, लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई। तो आपने लिखा L into B into H, L की जगह आपने लिखा लंबाई में लिखा नौ, आपने चौड़ाई में लिखा चालीस और ऊंचाई में लिखा बीस। लेकिन नौ क्या था, मीटर में था, सबको मीटर में करना है तो मैंने बटे सौ बटे सौ लगाया, उससे कितना घन मीटर आया मेरा आंसर, अट्ठारह बटे पच्चीस घन मीटर। तो ये तो एक घन मीटर बराबर हो गया। वो बोल रहा है एक घन मीटर बराबर पचास किलोग्राम है, तो कितना आया टोटल, इसलिए इंटू पचास कर दूंगा, यानी कि छत्तीस आंसर इसका आ जाएगा। चलिए आ गया समझ में, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि एक चतुर्भुज के तीनों कोणों का माप 50 डिग्री, 80 डिग्री और 90 डिग्री, यानी कि एक चतुर्भुज है, एक मिनट, एक चतुर्भुज है आपका जिसके तीन कोण दिए हैं, कितने कितने, एक तो दिया है 50 डिग्री है ना, एक दिया है आपका 80 डिग्री, एक दिया है 90 डिग्री। तो आप बताओ कि चौथा कितने का होगा। तो आप बोलोगे कि सर इन चारों का जो योग होता है वो होता है 360। कितना होता है भैया, 360 होता है, 360 डिग्री होता है चारों कोणों का योग, है ना। चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, 360। अब पहले तीन तो अपने पास है ही सही, तो तीन कितने हो रहे हैं, ये नौ और आठ कितना होता है सत्रह, सत्रह और पाँच कितना होता है बाईस, यही हो रहा है, आठ आठ सोलह सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, ठीक है साहब। तो ये लिखा मैंने 220 नीचे और यहाँ निकाल लिया अलग वाला, ये तीनों आपके 220 हो रहे हैं, 360 में से 220 घटा लूँगा तो चौथा कोण आ जाएगा, जीरो में जीरो, छः में दो गया चार, इधर बचा 140। कितना आ रहा है 140, यानी कि चौथा कोण कितने डिग्री का हो जाएगा, 140 डिग्री का हो जाएगा। बड़ा ही आसान है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक घन की प्रत्येक भुजा को दुगना करने पर संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। चलिए घन की आकृति आप लोगों को जहां तक मुझे पता है घन की आकृति पता भी होगी। घन की आकृति क्या होती है, देखिए घन ऐसी आकृति होती है जो आपकी सारी भुजाएं समान होती है, सारी भुजाएं क्या होती है, समान होती है। अब मान लीजिए इस प्रकार का घन है आपका, सारी भुजाएं समान है, है ना, इस प्रकार का घन की आकृति है, ठीक है। वो बोल रहा है प्रत्येक भुजा को दुगना करने पर संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी। तो मान लो <clears throat> संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना होता है, जैसे कि मान लो इसकी भुजा अभी मैं वन मान रहा हूँ, कितनी मान रहा हूँ, वन मान रहा हूँ। तो संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है इसका, संपूर्ण पृष्ठ होता है सिक्स ए स्क्वायर। कितना होता है भैया, सिक्स ए स्क्वायर, यानी कि अभी अगर वन है तो आपका कितना हो जाएगा सिक्स इंटू वन का स्क्वायर, यानी कि वन इंटू वन।
तो कितना आ रहा है संपूर्ण पृष्ठ? अभी छः ही आ रहा है, यानी कि पहले संपूर्ण पृष्ठ छः ही आ रहा था। ठीक है साहब, ये बात आ गई समझ में, है ना। ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब इसको मिटा रहा हूँ, है ना। अब मैं क्या कर रहा हूँ, वन की जगह एक और ले रहा हूँ, जिसकी भुजा में वन की जगह कितनी कर रहा हूँ, टू कर रहा हूँ, क्योंकि दुगना करने की बोला उसने, भुजा को दुगना करने की बोला तो मैं टू कर रहा हूँ। तो सिक्स की जगह अब मैं क्या करूँगा, वन की जगह क्या कर दूंगा, टू कर दूंगा। तो सिक्स तो है ही सही, है ना, सिक्स तो है ही सही, और टू और टू कितना हो गया, फोर, है ना। तो छः चौक चौबीस हो गया। तो कितनी वृद्धि हुई, छः से हो गया चौबीस, कितना बढ़ा, छः से पहले छः था इसका संपूर्ण पृष्ठ, अभी हो गया चौबीस। बोलो कितने की वृद्धि हुई? तो आप बोलोगे कि सर छः से चौबीस हुआ मतलब अट्ठारह की वृद्धि हुई। किस पे वृद्धि हुई? तो आप बोलोगे कि सर छः पे वृद्धि हुई, क्योंकि पहले तो छः था, इसी पे तो अट्ठारह बढ़ा, इसलिए अट्ठारह बटे छः, और परसेंट में पूछा है इसलिए हंड्रेड कर दूंगा। तो छः तिया अट्ठारह और तीन सौ परसेंट की वृद्धि हुई। तो बोलो तीन सौ कहाँ है आंसर? तो ये रहा आंसर। कितना आंसर है? तीन सौ आंसर है। इस प्रकार से आपको करना है। चलिए, वीडियो तो अच्छा लग रहा हो लाइक भी कर देना है और एक प्यारा सा कमेंट भी नीचे कर दीजिएगा। उससे क्या रहेगा, मॉक टेस्ट डेली आएंगे आपके, है ना। जितने ज़्यादा कमेंट होंगे उतने ज़्यादा मॉक टेस्ट आपके बनेंगे। डेली डेली आपको इसी टाइम पर डेली आपको मिलते जाएंगे मॉक टेस्ट, है ना। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। शेयर भी कर देना है अपने दोस्तों के साथ। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल सा है, बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है, आप लोगों को सभी को आता भी होगा। कोई कोई मेरा भाई इसमें गलती ये कर देता है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या वो मान बैठता है वन को। किसको मान बैठता है? वन को। इसीलिए क्वेश्चन लाया हूँ कि एक न तो भाज्य है, है ना, ध्यान रखना, और एक ना ही आपकी अभाज्य संख्या है। अब अगर किसी किसी को पता चल भी जाए वन, तो वो क्या करेगा, इस दो को नहीं लगाएगा, वो बोलेगा कि तीन है, पहली अभाज्य संख्या क्या है, तीन है, या फिर सबसे छोटी अभाज्य संख्या तीन है, लेकिन गलत है। यानी कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है, तो वो दो है। दो एकमात्र ऐसी संख्या है जो अभाज्य भी है, अभाज्य भी है और सम भी है, सम संख्या भी है और अभाज्य भी, एकमात्र ऐसी संख्या है दो जो सम होने के साथ साथ अभाज्य भी है। चलती बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन भी बड़ा शानदार है, मैं चाहता हूँ सभी आप पहले कर लीजिए इसको, है ना। चलिए क्या आंसर आ रहा है इसका? आप बोलोगे कि सर स्थानीय मान तो हमको पता है, स्थानीय मान का मतलब होता है प्लेस वैल्यू। क्या होता है भैया? प्लेस वैल्यू, यानी कि प्लेस की वैल्यू क्या है। तो ये सात किस प्लेस पे आ रहा है, तो वो बोल रहा है आप सैकड़ा के स्थान पे आ रहा है, क्योंकि इकाई है ना, दहाई और सैकड़ा, तो सात आ रहा है सात सौ के स्थान पर। कितने स्थान पर? सेवन हंड्रेड पे। तो ये तो हो गया स्थानीय मान, ठीक है साहब। उसमें से उसका जातीय मान घटाना है। जातीय मान होता है फेस वैल्यू। क्या होता है? Face value. फेस वैल्यू का मतलब जो फेस पे दिख रहा है वही वैल्यू, यानी कि सात की फेस वैल्यू कितनी होगी? सात, तो यहाँ सात कर दो। क्या बोला है? अंतर बोला है, तो माइनस कर दो। तो दस में सात गया तीन, इधर बचा नौ, और यहाँ पे बचा छः, तो छह सौ तिरानवे, सिक्स नाइन्टी थ्री, बहुत ही सिंपल है ना। इस प्रकार से आपको पता होना चाहिए कि फेस वैल्यू जितनी वैल्यू है उतनी है। जैसे मैं वन की फेस वैल्यू बोलूँगा तो वन ही रहेगी, चाहे वो एक हज़ार तीन सौ तिरानवे में वन पूछे, वन की वैल्यू फेस वैल्यू कितनी रहेगी, वन ही रहेगी। और अगर प्लेस वैल्यू की बात कर दूँ तो हज़ार हो जाएगी। ये बात आपको समझ में आना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन लेता हूँ। देखिए अगला क्वेश्चन है कि किसी संख्या को छः से भाग करने पर शेषफल तीन प्राप्त होता है। यानी कि कोई ऐसी संख्या है जिसको छः से डिवाइड करने पर आपका शेषफल तीन प्राप्त हो रहा है। वो बोल रहा है कि उसी संख्या के वर्ग को छः से डिवाइड करने पर शेषफल क्या होगा। देखो अब एक काम करो, मैं यहाँ ही संख्या बना लेता हूँ। मान लो एक संख्या ऐसी नौ है, नौ क्यों किया साहब, क्योंकि छः से तीन ज़्यादा कौन सी संख्या है, नौ है। उसको छः से डिवाइड करने पर छः एकम छः कितना बच रहा है, तीन बच रहा है, नहीं बच रहा है? तो आप बोलोगे हाँ सर बच रहा है। यानी कि एक ऐसी संख्या नौ है जिसमें छः से डिवाइड करने पर तीन बचता है। वो बोल रहा है उसी संख्या को, किसको, नौ को, नौ के वर्ग को, यानी कि नौ का स्क्वायर कितना होता है, इक्यासी। यानी कि वो बोल रहा है कि अगर इस संख्या से भाग देने पर तीन बच रहा है तो उसी संख्या के स्क्वायर को छः से भाग दे, है ना, छः से भाग दे तो कितना बचेगा, तो करके देख लेते हैं। छः से भाग दे लो, छः कम छः कितना बचा, दो, ऊपर से बचा एक, छः तिया अट्ठारह, तो इक्कीस में से अठारह गया तो तीन बच रहा है, यानी कि उससे भी शेषफल कितना बचेगा, तीन ही बचेगा। कितना बच जाएगा भैया, तीन ही बच जाएगा। बोलो आई बात समझ में क्या? हाँ साहब आ गई। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या है अगला क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। छह लड़कों की औसत आयु सोलह वर्ष है, तीन लड़कों की, सॉरी छह लड़कों की नहीं है, तीन लड़कों की औसत आयु है सोलह वर्ष। यदि उनकी आयु का अनुपात 457 है, यदि तीन लड़के हैं उनकी औसत आयु सोलह वर्ष है, उनकी आयु का अनुपात 457 नहीं है, चलो गलती हो गई यहाँ पर, 457, उन तीनों लड़कों की आयु का अनुपात है फोर रेशियो फाइव रेशियो सेवन, है ना, ये ध्यान रखिएगा। तो सबसे छोटे लड़के की आयु कितनी है, तो एक काम करो, तीन लड़कों की औसत आयु दे रखी है सोलह वर्ष, तो मैं क्या करूंगा, तीन का इंटू कर दूंगा सोलह में, ताकि सोलह तिया अड़तालीस आ जाए। कितना आ जाए, अड़तालीस आ जाए। बोलो आई बात समझ में? हाँ साहब आ गई, है ना। उससे क्या करना है, सोलह तिया अड़तालीस, तो अब ये टोटल उम्र आ गई आपकी अड़तालीस, यानी कि तीनों की उम्र जो है अड़तालीस वर्ष है, तीनों की उम्र का योग कितना है, अड़तालीस वर्ष है। अब क्या करेंगे, चार और पाँच कितना होता है, नौ, नौ और सात कितना होता है, सोलह, यानी कि नीचे क्या लिख देंगे, सोलह, क्योंकि तीनों की उम्र का योग औसत में आपका रेशो में सोलह आ रहा है और टोटल अड़तालीस है। इंटू क्या कर देंगे, क्या पूछा, सबसे छोटे लड़के की, सबसे छोटे लड़के की कितनी है, चार है, तो चार का इंटू कर देंगे तो सोलह तिया अड़तालीस और तीन चौक बारह, यानी कि आपका आंसर आ जाएगा बारह, ट्वेल्व आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, किसी वर्ग की प्रत्येक भुजा में 30% की वृद्धि करने पर उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। व्यक्ति की जगह वृद्धि लिखना है ना, वृद्धि होगी। अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, देखिए वर्ग क्या होता है, वर्ग इस प्रकार की भुजा होती है आपकी, इस प्रकार की आकृति होती है जिसकी सारी भुजाएं क्या होती है, समान होती है। मान लो इसकी भुजा में मान लो 10 है, है ना, तो 10 इंटू दस कितना क्षेत्रफल हो जाएगा इसका, 100 क्षेत्रफल हो जाएगा, क्योंकि भुजा का स्क्वायर होता है क्षेत्रफल। वो बोल रहा है कि 30% की वृद्धि कर दो साफ भुजा में, यानी कि 10 की जगह अब भुजा कितने की हो जाएगी इसकी, इसकी भुजा हो जाएगी 13 की। 10% यानी कि 10 का 30% कितना होता है 3, तो अब भुजा 13 हो गई। कितनी हो गई भैया, 13 हो गई। तो 13 का स्क्वायर कितना होता है 169, यानी कि 13 इंटू तेरह कितना होता है 169। तो क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई, 100 था पहले, अब हो गया 169, यानी कि कितने की हुई, 69 की वृद्धि हुई। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इस प्रकार से, है ना, आप ध्यान रखिएगा, इस प्रकार से इस क्वेश्चन को करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या बोला है इस क्वेश्चन को तो आप कर ही लीजिए, बहुत ही सिंपल है। क्या बोल रहा है कि एक राशि जो है ए बी सी डी में 5 2 4 3 के अनुपात में, यानी ए बी सी डी चार लोग हैं जिनको five ratio two ratio four ratio three में बांटी गई कोई राशि है। वो बोल रहा है कि ए को सी से एक हज़ार रुपये अधिक मिलते हैं। देखिए मेरे को मिल गया कि एक हज़ार रुपये अधिक मिलते हैं, किसको, एक हज़ार रुपये लिखा, इसके नीचे क्या आएगा वो ध्यान देने योग्य बात है। क्या बोल रहा है कि ए को सी से, ए को सी से, यानी कि ए की वैल्यू है 5, सी की वैल्यू है 4, तो कितना ज़्यादा है, 1 ज़्यादा है। तो आप देखिए कि 1 ज़्यादा, देखिए इस प्रकार से मैं बता रहा था। देखिए मैंने बोला कि फाइव रेशो फोर बन रहा है ए और सी का, और वो बोल रहा है कि एक हज़ार रुपये ज़्यादा है तो आपके 1 के बराबर हुए, इसमें कितना ज़्यादा हो रहा है, 1 के बराबर हो रहा है। आपसे क्या पूछा, आपसे पूछा कि बी का भाग कितना है, तो बी का भाग कितना है भैया, 2 है, तो इंटू क्या कर दोगे, इंटू क्या कर दोगे, 2 का इंटू कर दोगे तो 2000 आ जाएगा, जो कि बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बड़ी ही आसानी से। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन लेते हैं कि कितने वर्षों में, कितने वर्षों में 12% वार्षिक दर से 3000 का साधारण ब्याज 1080 हो जाएगा। चलिए कितने वर्षों में हो जाएगा भैया, तो आपको बोल रहा है कि 12 वर्ष से 3000 का 1080 हो जाएगा, यानी कि समझने की कोशिश करिए कि साधारण ब्याज तो दे रखा है आपका, साधारण ब्याज बराबर मूलचंद गुणित, सॉरी मूलचंद नहीं मूलधन, एक मिनट, मूलचंद गुणित दर गुणित समय आपका। चलिए तो इसमें पुट कर देंगे, कुछ नहीं करना है। आप देखिए साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे 100, है ना। तो मूलधन की जगह आप करिए, मूलधन में लिखिए आप 3000, कितने लिखिए 3000, दर आपकी है बारह परसेंट, आपका रेट आपको पता नहीं है तो रेट आपकी नहीं, एक रेट पता है लेकिन समय पता नहीं है, तो समय की जगह लिख लीजिए टी, और कितने समय में हो जाएगा एक हज़ार अस्सी, तो एक हज़ार अस्सी की जगह लिख लीजिए आपका साधारण ब्याज की जगह एक हज़ार अस्सी आ जाएगा। ठीक है साहब, कुछ नहीं करना है, अब इसको सोल्व कर लेना है। दो जीरो से कटा आपका दो जीरो, एक जीरो से कट गया आपका एक जीरो, तीन से कटा आपका तीन तिया नौ, है ना, और एक बचा तीन छंग अठारह, और बारह से कट गया बारह तिया छत्तीस, तो थ्री आपका आंसर आ गया, यानी कि तीन वर्ष में एक हज़ार अस्सी हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, बड़ा आसान है। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखिए। किसी घन का आयतन एक सौ पच्चीस घन सेंटीमीटर, यानी कि घन का आयतन कितना है एक सौ पच्चीस घन सेंटीमीटर, यानी घन की आकृति इस प्रकार की होती है, आपको पता है, सारी भुजाएं समान। उसका आयतन आपको दे रखा है, आयतन कितना होता है ए क्यूब बराबर एक सौ पच्चीस दे रखा है। किसका क्यूब एक सौ पच्चीस होता है, तो आप बोलोगे कि सर ए बराबर यहाँ पे निकलेगा पाँच, यानी कि पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच करते हैं तो एक सौ पच्चीस आता है, यानी कि ए बराबर कितना आ रहा है फाइव आ रहा है। ठीक है, संपूर्ण पृष्ठ कितना है, संपूर्ण पृष्ठ कितना है, तो संपूर्ण पृष्ठ होता है सिक्स ए स्क्वायर। कितना होता है भैया सिक्स ए स्क्वायर होता है। तो आप देखो कि सिक्स इंटू ए स्क्वायर यानी कि आपका ए कितना है फाइव है, तो फाइव का स्क्वायर यानी कि पच्चीस। अब पच्चीस चंग कितना हो रहा है डेढ़ सौ, यानी कि आंसर कितना आ रहा है वन फिफ्टी आ रहा है। बड़ी ही आसानी से आपने पंद्रह क्वेश्चन कर लिए, मात्र बीस मिनट के अंदर पंद्रह क्वेश्चन आपके हो गए हैं, जो कि आपका आज मॉक टेस्ट था, है ना, पहला मॉक टेस्ट। ये तो हमने नई चीज़ स्टार्ट की है, देखते हैं कैसा रिस्पॉन्स आता है, आप लोगों को कैसा पसंद आता है। अगर आपको अच्छा लग रहा है कि इस प्रकार से डेली चलते रहें तो मेरी आपसे ये विनती है कि आप कमेंट में ज़रूर करिए कि कैसा लगा आपको, कैसे समझ में आए, कैसा पढ़ा रहे हैं, है ना। चलिए, तो मैं विनोद आप लोगों से यही बोलना चाहूँगा कि आप क्या करिएगा कि कमेंट कर दीजिए, इसको शेयर कर दीजिएगा अपने ग्रुप वगैरह में, और इसको अच्छे से पूरे को देखना है। डेली आपका इसी टाइम पर आपका आ जाएगा। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और डेली आपको लाइव क्लास भी देखनी है, आठ बजे से दस बजे तक डेली लाइव क्लास चलती है। और कोई मित्र जिसने पेड कोर्स नहीं लिया हो, जिसको पेड कोर्स लेना हो Chapter wise, ये सारे चैप्टर अगर पढ़ना हो एम पी टेट के, तो वो भी पढ़ सकता है। इस नंबर पर संपर्क कर लीजिएगा, nine seven five three seven four double nine eight six, इस नंबर पे आपको संपर्क कर लेना है, आपको क्लास मिल जाएगी, है ना। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अच्छे पढ़ते रहिए, डेली मॉक टेस्ट लगाइए। चलिए ठीक है।